दोस्तों, मैं हूं B Singh, founder and director NextIAS and Made Easy. आप देख रहे हैं Toppers talk, Upsc 2020 Toppers talk. आज के topper हैं आशीष मिश्रा। आशीष ने बीटेक किया है आईआईटी बीएचयू से मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, 2018 में पास आउट हैं और इस बार इनका सिविल सर्विसेज 2020 में फिफ्टी सेकेंड रैंक है। सिविल सर्विसेज वैसे तो हर पर्सन का सपना होता है, हर यूथ, हर एस्पिरेंट सिविल सर्वेंट बनना चाहता है, लेकिन सिविल सर्वेंट बनने के लिए आपकी जर्नी क्या होनी चाहिए, प्रिपरेशन कैसे करनी है और उसमें सोर्सेस ऑफ स्टडी क्या है, क्या आपको करना पड़ेगा, इस डिफिकल्ट एग्जाम को आसान बनाने के लिए आपको कौन-कौन से सोर्सेस फॉलो करने पड़ेंगे, आज हम जानेंगे आशीष से। आशीष के बारे में और बता दूं मैं, ये पूर्णिया बिहार के रहने वाले हैं और इनिशियली इनका जो इनकी शिक्षा हुई, एजुकेशन, वो Hindi माध्यम में हुई और उसके बाद फिर ये English मीडियम में। आशीष, कॉन्ग्रेचुलेशंस, क्योंकि आप तो मेरे एलुमनाई हैं, हम लोग आईआईटी बीएचयू के हैं।
Thank you sir.
दोस्तों, मैं भी आईआईटी बीएचयू से पास आउट हूँ, ये भी आईआईटी बीएचयू से पास आउट हैं और इनका ऑप्शनल सब्जेक्ट था फिजिक्स। आपको आज ऑप्शनल के बारे में भी हम चर्चा करेंगे, इनके स्टडी प्लान के बारे में भी चर्चा करेंगे, इनके करियर के बारे में जो इनके, इनके जो सोर्सेस ऑफ स्टडी है ये भी बात करेंगे। हाँ, एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो मैं शेयर कर जा-, करना चाहता हूँ। He is general studies pre cum main foundation batch student of NextIAS. उसके बाद इन्होंने टेस्ट सीरीज भी की और इंटरव्यू गाइडेंस भी NextIAS से किया। तो Ashish, we have the two common connects.
Yes sir.
एक तो कि you are also an engineer, I am also engineer. The most important BTech from IIT BHU. तो आईआईटी बीएचयू की वो कौन सी आपकी मेमोरीज हैं जो आज आप शेयर करना चाहते हैं? बहुत सारे आईआईटीएंस होंगे तो देख रहे होंगे,
Sir actually there are many memories और एक किसी को सिंगल आउट करना बहुत मुश्किल है। बट सर जो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप था, not only with the colleagues या बैचमेट्स, दूसरे बैचमेट्स के साथ, बट ऑल्सो विद द जो काम करते थे वहाँ पे हॉस्टल में, स्टाफ्स, गार्ड्स और मेस वर्कर्स, तो एक फैमिली वाला इकोसिस्टम था। एंड उस टाइम ज़्यादा रियलाइज़ नहीं हुआ, but when I reflect back, तीन साल से दिल्ली में हूँ, देन आई रिफ्लेक्ट बैक कि यार they actually care for me.
वो मिस हो रहा है।
Yes sir. और सर कल मेरा रिजल्ट आया एंड मुझे लगता है कि जितने भी पंद्रह सोलह ब्रांच हैं, तो हर ब्रांच के हर एक बंदे ने मुझे मैसेज किया कि भाई we are really happy for you. That interpersonal relationship, even if we have not talked, तीन साल से बात नहीं हुआ, but it is still there.
तो जिस कॉलेज से, जिस स्कूल से आप निकल के आए होते हैं, उसके साथ जो आपका रिलेशन है और जो कनेक्ट है वो आपको इंस्पायर करता है। बीएचयू तो वैसे भी शिक्षा का मंदिर है और इतना अच्छा लर्निंग एनवायरनमेंट है, इतना फ्रेंडली और ओपन एनवायरनमेंट है कि वहाँ जाने के बाद पढ़ने का एक अलग ही मज़ा है। तो हम लोग भी जब लिमडी हॉस्टल और विवेकानंदा हॉस्टल में रहते थे, राजपूताना, आप किस हॉस्टल में रहे?
सर मैं शुरू में विश्वेश्वरैया में था, उसके बाद फिर राजपूताना में था लास्ट के दो साल।
हाँ, राजपूताना। तो <clears throat> अब अब बात करते हैं जहां आपको कुछ सीखने को मिलेगा कि जब आपने अपनी जर्नी स्टार्ट की, मैकेनिकल इंजीनियर हैं, बहुत लोग सोचते हैं कि क्यों ना मैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग ही ऑप्शनल ले लूं, और आपने ऑप्शनल चूज किया फिजिक्स।
हाँ।
तो उस फिजिक्स को ऑप्ट करने के पीछे क्या रीजन था और कैसे आपने फिजिक्स में प्रिपरेशन की?
सर फिजिक्स ऑप्ट करने के पीछे मेनली ये रीज़न था कि I knew three four seniors जिन्होंने सर्विस निकाली थी फिजिक्स ऑप्शन लेके। And secondly sir mechanical background है और पेपर वन का थर्मोडायनेमिक्स, मैकेनिक्स और थोड़ा बहुत ऑप्टिक्स और पेपर टू का क्वांटम, उसका सर बेसिक बैकग्राउंड मिल जाता है आईआईटी में। तो ये दोनों फैक्टर थे, नोट्स अवेलेबल था, मटेरियल अवेलेबल था। एंड सर इस ऑप्शनल में मुझे ये फील हुआ कि I do not have to realise rely blindly on any test series. सवाल लगाने में खुद से लगा सकता हूँ, I have the capacity. और एक्चुअली मैंने यही किया, दोनों साल जो दो अटेम्प्ट हुआ, दोनों बार इंटरव्यू में अपीयर हुआ। सर मैंने एक भी टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं किया है, so you won't find and no one can find my copy. तो ये था सर, सेल्फ बिलीव था।
मतलब जो भी जो भी सेल्फ मेड फिजिक्स है, तो फिजिक्स का इन्वेंशन आपने यूपीएससी के लिए स्वयं ही करा,
जी सर। सीनियर्स ने गाइड तो किया सर, उनके नोट्स पे रिलाई किया सर।
सीनियर्स की गाइडेंस तो ऑब्वियसली। तो क्या बुक्स क्या फॉलो करते हैं? अगर आपके आपसे कोई स्टूडेंट कनेक्ट होना चाहे कि मुझे फिजिक्स ऑप्शनल लेना है, आप कुछ गाइड करना चाहें, तो कहाँ आपसे स्टूडेंट कनेक्ट हो सकते हैं?
जी सर। जी सर। सर एक ऋषभ गुप्ता सर हैं, 2013 बैच के आईएएस हैं, रैंक 37।
हाँ हाँ हाँ, राइट।
तो सर मैंने उनका नोट्स फॉलो किया।
हम्म,
फर्स्ट अटेम्प्ट में तो पूरा उन्हीं का नोट्स रट के गया था, तो 266 मार्क्स आए थे, which was very good considering last year के वो, हाँ, तो वन ऑफ द हाईएस्ट था।
hmm, physics में हाँ, लास्ट ईयर मार्क्स कम ही थे। हम्म,
फिर इस साल सर थोड़ा सा पैटर्न चेंज हुआ, तो मैंने भी सर एफर्ट डाला खुद से कि दो चार सर हायर स्टडीज़ के बुक्स मैंने पढ़े, वैल्यू एडिशन किया उसी नोट्स में।
हम्म, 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 हम्म,
तो मैंने सर ऋषभ गुप्ता के फिजिक्स में आठ सेक्शन है, तो आठों के मैंने प्रिंट आउट निकलवा लिए और उसमें सर लास्ट में ए फोर सीट्स छोड़ दिया पचास साठ हर नोट्स में, और खुद के फिर उसमें ऐड ऑन करते गया, तो फिर मेरा एक नोट्स हो गया सर कस्टमाइज्ड।
हम्म, हम्म, स्टूडेंट्स जब अपनी जर्नी स्टार्ट करते हैं और उस स्टार्टिंग में उनका जो डिसीजन होता है कि सोर्स ऑफ स्टडी क्या हो, कोचिंग क्या हो, गाइडेंस क्या हो, सेल्फ स्टडी कैसे करें, तो एक तो कि प्रिपरेशन स्टार्ट कब करनी चाहिए और क्या पाथ फॉलो करना चाहिए?
सर पाथ हर इंडिविजुअल का डिफरेंट होता है। मेरा भी सर मुझे ये फील हुआ कि जैसे सर सुपर मारियो खेलते थे बचपन में तो हर हर तो कुछ प्ले के बाद एक माइलस्टोन आता था, उसके बाद सुपर मारियो को एक नया चीज़ पता चलता था कि ऐसे करेंगे तो बेटर चांसेस हैं। तो सर जो भी तीन साल मैंने दिया है इस प्रिपरेशन को, और कॉलेज में भी सर छः सात महीने पढ़ा था मैंने, तो हर बार मतलब हर दो तीन महीने के बाद किसी अच्छे सीनियर से मिलता था, तो उन्होंने हर बार मतलब वैल्यू एडिशन किया या फिर कोर्स करेक्शन किया। तो मेरा एक अलग पाथ है। और ऐसे ही सर मैं जितने लोगों का जानता हूँ सबका अलग अलग तरीका है, बट एक चीज़ कॉमन है सर, वो है सर कि हार्ड वर्क, कंसिस्टेंसी। और सर इस एग्ज़ाम के लिए पर्टिकुलर ये है ना सर कि जैसे सर मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट में नहीं हुआ, क्योंकि ये मा, मैंने मान के ये दिया था कि मेरा नहीं होगा because UPSC is a very big exam और मुश्किल है क्रैक होना। और अभिषेक सर से मैं मिला भी था तो sir I was a very negative kind of guy. First attempt में तो मैं काफ़ी नेगेटिव था कि सर क्या आएगा इंटरव्यू में, मेंस में तो छोड़ ही दिए हैं। और इंटरव्यू में ही अगर मैं लास्ट ईयर मार्क्स बढ़ा लेता तो मेरा लास्ट ईयर ही हो जाता, भले ही लास्ट रैंक आता लेकिन हो जाता सिलेक्शन, रिजर्व लिस्ट में भी आता लेकिन हो जाता। इस अटेम्प्ट में सर मेरा थ्रू आउट था, पॉजिटिव एटीट्यूड रखना है क्योंकि I have only two choice, या तो आप पॉजिटिव सोचो या तो आप निगेटिव सोचो। पॉजिटिव सोचते हैं क्योंकि निगेटिव सोच के देख लिया, इट वाज नॉट फ्रूटफुल। तो मैं थ्रू आउट पॉजिटिव था सर कि करना है, होगा, होना ही है, इसी बार होगा, अच्छे रैंक से होगा। तो ये सर एक पावर ऑफ अट्रैक्शन जो होता है सर, तो मैंने सोचा कि ट्राई करते हैं बिकॉज आई हैव हर्ड कि तीन चार IAS ऑफिसर्स हैं जिन्होंने ट्राई किया and literally sir it work for me.
ये होता है, देखो every person is unique and your uniqueness makes the difference. So you followed a very unique path, unique subject, and that is how you became successful and you created that uniqueness in your personality. आप तो NextIAS के जीएस बैच के स्टूडेंट हैं। मैं आपसे जानना चाहता हूं कि what are the sources which you really liked and how you liked, and NextIAS को अगर आपको ब्रीफ में अगर आप कुछ बताना चाहें कि which really helped you, तो क्या शेयर करना चाहोगे?
एक्चुअली अगर कोई भी मुझसे, मेरे जूनियर्स काफ़ी आते हैं, अब तो और आएंगे लिटरली, तो सब पूछते हैं भैया कौन सा कोचिंग ज्वाइन करें, और मेरे काफ़ी जूनियर्स हैं, मतलब लिटरली मैंने I T B H O से जितने भी बच्चे ज्वाइन करते हैं एट्टी परसेंट जो भी हैं उनको मैं यहीं भेजता हूँ। मलेज है एक बहुत अच्छा यहाँ का इंस्टीट्यूट टॉपर है and he will do very good. तो I have a faith in NextIAS. क्यों? क्योंकि सर एक तो it is not here for merely business, business नहीं है इनका पर्पस, स्टूडेंट फ्रेंडली है काफ़ी ज़्यादा। इवन ड्यूरिंग कोविड टाइम्स काफ़ी डिप्रेशन था, फ्रस्ट्रेशन था। I was assigned a mentor Mohit Sharma sir and he constantly guided me. किसी भी सेंटर हेड से आप जाके दो घंटे ढाई घंटे उनका नहीं ले सकते हैं generally, but I use to do it consistently. हर दो महीने पे आ जाता था अभिषेक सर से मिलने, सर ऐसे हो रहा है वैसे हो रहा है। एंड मोस्ट इम्पोर्टेंटली सर, हर स्टेज पे सपोर्ट देता है NextIAS, लाइक हर स्टेज पे।
तो दोस्तों, एक दो यूनिक कॉन्सेप्ट है NextIAS का, वो एकेडमिक कोच या mentorship, that is something which really helped and Ashish बता रहे हैं कि it really helped Mohit Sharma और Abhishek, he is the academic director here. और ज्योति जी हमारी managing director of the Made Easy group. Jyoti, आप क्या पूछना चाहेंगी?
आशीष जी, मैं जानना चाहूँगी कि अ, बहुत सारे पेरेंट्स होते हैं, वो सोचते हैं कि मैं अपने बच्चे को IAS बनाना चाहता हूँ, और बच्चे का भी फिर आगे चल के ये सपना हो जाता है कि मैं जब भी IAS क्लियर करूँगा तो मैं अपनी देश के लिए, अपने नेशन के लिए मैं कुछ ऐसा काम करना चाहूँगा जो एक बहुत यूनिक हो। तो आपका ऐसा क्या सपना रहा जो आप करना चाहते थे?
मैम, मैं, मेरा जो मेन मोटिवेशन था, फर्स्ट ऑफ ऑल बिहार से हैं तो हमारे साइड सर एक कहावत है कि अगर IAS नहीं किए तो क्या किए जीवन में। तो that was, I must accept कि एक तो सोशल रियलिटी है, वो सोशलाइजेशन का एक फैक्टर था, हाँ।
वो एक इंस्पिरेशन है।
दूसरा ये था मैम कि जब हमारा एक नया आईआईटी बना, मतलब कि दर्जा जो दिया, तो काफ़ी कंस्ट्रक्शन वर्क हो रहा है, अभी भी हो रहा है, तो वहाँ पे झुग्गी झोपड़ी लगते थे अगर लार्ज कंस्ट्रक्शन हो रहा है वहाँ पे रहने के लिए। तो ये दिमाग में हमेशा आता था कि ये मजदूर का बच्चा जो है आगे चल के मजदूर ही बन जाएगा, तो what can I do in this regard. तो ये मुझे काफ़ी खलता था। फिर मैंने कॉलेज में एनजीओ में भी ज्वाइन किया, काफ़ी काम किया। तो मुझे लगा कि मुझे कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं करना है, लेकिन जो भी एग्जिस्टिंग स्कीम्स है या पॉलिसी है या फिर मेरे अंदर जो कैपेबिलिटी है, I will try कि मैं उसके साथ ऑनेस्टी करूँ। मतलब मुझे वो हाई क्लास नहीं बनना है कि बेस्ट कर दूँगा, एक्स्ट्राऑर्डिनरी कर दूँगा, जो भी ऑर्डिनरी चीज़ है मेरे अंदर मैं उसके साथ जस्टिस करना चाहता हूँ मैम, और एक पॉजिटिव चेंज लाऊँगा मैं।
ग्रेट।
बहुत ही बढ़िया।
विभास जी, जाने माने हमारे इकोनॉमिक्स के टीचर, पूरे नेशनल फिगर हैं और NextIAS के सीनियर मोस्ट पर्सन हैं। तो विभास जी, आप पूछिए, आपके माइंड में क्या ऐसे सवाल हैं जो स्टूडेंट के लिए यूजफुल हो सकते हैं?
एक तो आशीष, जैसा आप मुझे बता भी रहे थे अभी ये सेशन से पहले भी कि लास्ट ईयर आप इंटरव्यू तक पहुँचे, अभी भी आपने बोला, तो आप एक जो मैं चाहता हूँ कि आप बताएँ कि जो जर्नी है कि अगर इंटरव्यू नहीं हुआ उसके बाद एक जो हार्ट ब्रेक होता है, लेकिन देखिए आप कितना बढ़िया आज बैठे हुए हैं, सक्सेसफुल हैं और अपनी जर्नी कंप्लीट कर चुके हैं।
जी सर, जी हाँ
तो एक कैसे आपने मोटिवेट किया खुद को, क्या मेथड था?
सर, मोटिवेशन का ये था कि जर्नी काफ़ी टायरिंग है, तो सर मैं डिसाइड करके निकला था, 2018 में पास आउट हुआ था। आईआईटी से हूँ तो एक सेंस ऑफ रिलेटिव डिप्राइवेशन भी होता है, क्योंकि आपके आधे बैचमेट कोई यूएस चला गया, यूरोप चला गया, तो वो तो था सर, I must admit. तो मैंने सोचा था कि 3 अटेम्प्ट का कैप रखना है, अगर नहीं हुआ तो उसके बाद फिर प्लान बी।
I was being very practical. तो फर्स्ट अटेम्प्ट में नहीं हुआ तो मेरे पास बस दो ही अटेम्प्ट बचा हुआ था। तो I thought कि क्या क्यों नहीं हुआ मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट में। तो जो मोस्ट बेसिक चीज़ आया, मेहनत सभी करते हैं, at least they are fifty sixty thousand serious candidate हैं जो विच I believe कि सब देते हैं दस से बारह घंटे। एक चीज़ जो मुझे लगा कि एक सेल्फ बिलीव जो है ना, स्ट्रॉन्ग सेल्फ बिलीव और एक पॉजिटिविटी कि यार होगा, होना ही है। और सर ये फिर एक अच्छे फ्रेंड सर्कल ने और टीचर्स ने रीइंफोर्स किया कि यार होगा, होना ही है, लगे रहो। तो सर वो पॉजिटिविटी जो था ना, वो सेकंड अटेम्प्ट में मैंने हर अप्रोच में लगाया। लिटरली लाइक कि सर जैसे प्रीलिम्स में जो था, फर्स्ट अटेम्प्ट में मेरा 126 था, लेकिन नहीं हुआ मेरा। मैंने फॉरेस्ट का भी इंटरव्यू दिया, आईएएस का भी दिया, तो नहीं हुआ। Then it is consider very difficult to repeat the same feat कि अगर आपको फॉरेस्ट का भी, मतलब मेरा टारगेट था कि नहीं है आईएएस का नहीं निकालना, फॉरेस्ट का भी कट ऑफ निकालना है और निकालेंगे, तो that believe was there. तो सेकेंड अटेम्प्ट में भी मैंने फॉरेस्ट का कट ऑफ निकाला एंड मेरा इंटरव्यू है बीस अक्टूबर को फॉरेस्ट का, <laughs> but I will skip it. तो वो था सर कि एक सेल्फ बिलीव था, एक पॉजिटिविटी था। और सर मेरा ये मानना है ना कि आप जैसा सोचते हो आप उसको अट्रैक्ट करते हो। तो मैं यही बोलूँगा कि मेहनत सब कर रहे हैं, आप एक सेल्फ बिलीव ले आइए और एक पॉजिटिविटी ले आइए कि होगा, होना ही है, इसी बार होगा।
आपने एक ऐसा वर्ड बोल दिया, self belief. This is really very important. जिस जब बीटेक हम लोग करते हैं, बीटेक के बाद जब आपने अपना मैकेनिकल छोड़ दिया, फिजिक्स ले लिया, तो एक तरह से आपने डिसाइड ले लिया, डिसीजन कर लिया कि अब तो सिविल सर्विसेज ही है, क्योंकि अब तो टेक्निकल जॉब की तरफ तो आप जा नहीं रहे हो।
जी सर। हाँ सर। नहीं
तो क्या कोई ऐसा साइको फियर था कि अगर नहीं हुआ तो क्या करेंगे?
सर, साइको फियर कल तक था एक्चुअली। <laughs> कल छः बजे तक जब रिजल्ट नहीं आया था तो because interviews are so much delayed this time कि आपके पास टाइम भी नहीं था।
कल छह बजे तक था।
तो मैं अपने पटेल नगर एरिया में प्री प्रो कहलाता हूँ कि प्री का ये प्रो आदमी है, बट मैं, मुझे खुद में कॉन्फिडेंस नहीं था कि मेरा प्री इस बार होगा ही नहीं अगर मैं बैठूँगा तो। तो मेरे पास कल तक था, बट ये था कि सर इस बार ऑनेस्ट वो था, मतलब फिर मैं वही करता था, अगर सेल्फ डाउट आता था तो मैं रिफ्लेक्ट करता था कि यार मैंने इस एग्ज़ाम के प्रति वो किया है, बहुत ज़्यादा सेक्रीफाइस किया एक्चुअली। लास्ट ईयर में वो था, फिर एक टीम में वर्क करता था, टीम अब्रेरा में, तो उसको छोड़ दिया मैंने, उसमें अपॉर्चुनिटी था सिंगापुर जाने का, कॉलेज को रिप्रेजेंट करने का, वो भी छोड़ दिया।
तो मैंने वही सोचा यार इतना सेक्रीफाइस किए हैं तो ईश्वर उतना क्रूएल तो नहीं होंगे। तो at the end of the day sir एक मेरा कहावत है और अभिषेक सर ने भी मुझे बताया था फर्स्ट अटेम्प्ट में जब मेरा नहीं हुआ था कि सब कुछ आपके हाथ में नहीं होता है, and I firmly believe in that कि निष्काम कर्म जो बोलते हैं लोग, तो मेरा है कि सर I have a गुरु, तो मेरा वो एक बहुत फेमस वो है एक निर्गुणी भवन का कि करता करे सो कुछ कर ना सके, जो गुरु करे सो है। बेस्ट दीजिए अपना, लेकिन एक टाइम के बाद छोड़ दीजिए सब कुछ।
ग्रेट। आपने अभिषेक जी का नाम लिया। <clears throat> Abhishek Srivastava, he is again passed out from IIT BHU, academic director है NextIAS के। और, अ, आशीष और अभिषेक का एक बहुत निकट का संबंध रहा है, एक दूसरे को गाइड करते रहे। Abhishek, I would like that you ask something, या आप वो चीज़ें शेयर करो जो आपने फील की हो उस समय इनको गाइड करते समय।
Thank you sir. <clears throat> Sir, जो मुझे फील हुआ था कि जैसे आशीष और कुछ और स्टूडेंट्स भी हैं जो बहुत क्लोज रहे हैं मेरे, कि मेहनत पूरी करते हैं सर, कैपेबिलिटी भी बहुत रहती है, लेकिन सर एक जो, अ, राइट मेंटल एटीट्यूड होता है उस डायरेक्शन में, वो कहीं ना कहीं इस तैयारी में लूज आउट कर जाते हैं, क्योंकि तैयारी एक स्प्रिंट तो है नहीं, it is a marathon. तो वो जब लूज आउट कर जाते हैं, वो तो स्टीम वहीं ख़त्म हो जाती है, तो वहाँ से पिक करना बहुत ज़रूरी, ज़रूरी होता है। जो बोलते हैं सर तैयारी ट्रफ्स एंड हाइज में चलती है, तो जब लो पॉइंट पे होते हैं तो वहीं से तैयारी बहुत मैक्सिमम लोगों की डिस्ट्रॉय होती है। And I was lucky enough कि ये लोग हमारे कांटेक्ट में रहे और I was, uh, कि मैं इनको कुछ, uh, मेरा यूज़ हो पाया कुछ इनके गाइडेंस के लिए। आशीष, मैं ये पूछना चाहूँगा कि जो लोज आए थे आपके लाइफ में, एक लो तो आपका था जब प्रीलिम्स आपका नहीं हुआ, मतलब जब फर्स्ट अटेम्प्ट में नहीं हुआ था, एंड सेकंड जब इंटरव्यू में नहीं हुआ था, तो उस टाइम पे आपकी फीलिंग क्या थी? एंड उस पर्टिकुलर उस ड्यूरेशन में जो त-, एक वीक या दो वीक का ड्यूरेशन होगा, आपने अपने आप को कैसे बाहर निकाला उससे?
सर तीन चीज़ें मुझे हेल्प की एक राइट फ्रेम ऑफ माइंड में आने में। एक तो सर, सर कि I took it as a challenge. दूसरा था सर कि मैंने फर्स्ट अटेम्प्ट में 820 नंबर का ही अटेम्प्ट किया था, 180 नंबर का मैंने छोड़ दिया था, एंड डिस्पाइट that मेरा 40 नंबर से मिस हुआ था। Okay, it is a big margin, but 180 number का छोड़ के आपका 40 नंबर से, तो I had a lot of scope for improvement. Sir आपने भी ये बोला था कि भाई तुम आ सकते हो टॉप 100 में, कोई दिक-, बड़ी बात नहीं होगी। तो this was there. And sir pardon me for being filmy, but sir एक पुराना गाना है, अ, जीवन से ना हार जीने वाले, मूवी का नाम भूल गया, वैसे इंटरव्यू के लिए याद किया था।
जीवन से ना हार ओ जीने वाले, बात मेरी तू मान अरे मत वाले, हर गम को तू भुला कर, दिल का दर्द छुपा कर, तू बढ़ता चल तू लहरा कर। तो ये गाना सर ये मेरा एक है सर मोटिवेशन। और दूसरा सर एक रश्मि रथी का वो है। और ये सर जैसे मैं कॉलेज में भी तीन इंटरव्यू में अपेयर हुआ था, I O C L, B P C L, these were P S Us हैं तो सर मैकेनिकल के लिए ड्रीम जॉब होता है। I O C L, B P C L, engineers India limited मेरा नहीं हुआ। फिर दो इंटरव्यू यहाँ पे फॉरेस्ट का और आई ए एस का भी नहीं हुआ। तो एक स्टांजा है सर रश्मि रथी का, सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखो आगे क्या होता है, खमटोक ठेलता है जब नर, उड़ जाते पर्वतों के पाँव कर। और सर आगे एक आता है, मतलब दूसरे सर्ग में है कि वसुधा का नेता कौन हुआ, भूखंड अतुल भूखंड विजेता कौन हुआ, अतुलित यशक्रेता कौन हुआ, जिसने जिसने ना कभी आराम किया, विघ्नों में रहकर काम किया, जब विघ्न सामने आते हैं कायर को ही दहलाते हैं, सुरमा सुरमा नहीं विचलित होते, सन एक नहीं धीरज होते। तो ये सब चीज़ें थी sir, although pardon me for being filmy again, but sir ये मुझे काफ़ी मोटिवेट किया था sir, Rashmi Rathi and that song.
आपका जो मोटिवेशन है ये बहुत सारे और स्टूडेंट्स को मोटिवेट करेगा। You have inspired so many. और फिर आपका जो एक वे ऑफ स्टडी और प्रिपरेशन या जो कनेक्ट रहा है ना, that is very unique. मैं हमारे मेरी जी के जॉइंट डायरेक्टर डॉक्टर अरविंद जी भी हैं। Arvind, would you like to ask any question?
Ashish, मैं पूछना चाहूँगा कि जब आपके लाइफ में लो जाए तो उस टाइम पे अभिषेक, जैसे आपने बताया अभिषेक ने आपकी काफ़ी मदद की, आपने कैसे फाइंड आउट किया कि अभिषेक जो है मेरे लिए बहुत, जो भी बता रहे हैं ये बहुत ही करियर पाथिंग हो सकता है, जैसा कि आपने मोहित शर्मा के बारे में बताया, तो बच्चे को कैसे चूज करना चाहिए कि ये जो भी बता रहे हैं ये मेरे करियर के लिए बहुत ही इंस्पायरिंग हो सकता है और मोटिवेटिंग हो सकता है, और किस मेंटर को उन्हों-, उनको चूज करके उसके अकॉर्डिंग चलना चाहिए।
Trust.
Sir, first of all sir NextIAS में एक ब्लाइंड ट्रस्ट इसलिए था क्योंकि sir mental sir mentors are highly qualified, like Mohit Sharma sir, he has given four interviews, Abhishek sir he has given two three interviews. तो एक उसकी वजह से एक, एक, एक बैकग्राउंड की वजह से तो ब्लाइंड ट्रस्ट था ही। और दूसरा था कि सर आप पहचान जाते हो कि कौन आपका जेन्युइनली इंटरेस्ट चाहते हैं। And like I said in the beginning, ये एक वो नहीं है sir, Made Easy is a feeling, Made Easy is a institution which genuinely wants the good for students, कहीं भी हो कभी भी हो। और सर पर्सनली सर मैं कोटा में भी एक साल रह के तैयारी किया हूँ, मैंने कहीं नहीं देखा कि किसी इंस्टीट्यूशन का सेंटर है दो घंटे दे रहा है एक बच्चे के लिए, I have never seen this. तो ये ऐड किया उस ट्रस्ट फैक्टर को। एंड सर the first question, ये लो जाते हैं लाइफ में, तो सर इसमें एक बहुत अच्छा लाइन है सर, मेरे गुरु कहीं है कि it's okay not to be okay sometimes, क्योंकि सर आपने बोला कि it's not a sprint, it's a marathon, तो लोज एंड हाई जाएँगे। It's okay not to be okay sometimes, okay. आपको गिल्ट में नहीं जाना है कि आपका आज पढ़ाई नहीं हुआ, हफ्ते भर से पढ़ाई नहीं हुआ, या फिर आपको डायरिया हो गया, या फिर कोविड हो गया तो 15 दिन आपका पढ़ाई नहीं हुआ। Actually I also got Covid, तो 3 महीने मेरा पढ़ाई नहीं हुआ and I suffered from worst post Covid symptoms. तो वो स्वामी जी का वो सेंटेंस था, it's okay not to be okay sometimes, but आगे एक आता है, it's not okay to remain in that state forever, you need to jump back, you need to bounce back. तो सर ये जो पैराग्राफ था मेरे गुरु का, तो it always supported me and helped me to jump back.
It was a discussion with Ashish and lot of learning for you, lot of learning for us and everyone. दोस्तों, IAS का सपना देखना और उसको, उस सपने को साकार करना दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। बहुत लोग ड्रीम करते हैं, लेकिन जब उसमें आगे बढ़ने की और उसमें मेहनत करने की बारी आती है तो कई लोग स्टेप बैक कर लेते हैं। लेकिन अगर आप फाइनल मुकाम तक पहुँचना चाहते हैं तो इम्पॉर्टेंट है पेशेंस। और पेशेंस भी छोटा-मोटा नहीं, 2 साल लग सकते हैं, 3 लग सकते हैं और 4 भी लग सकते हैं और इससे ज़्यादा भी लग सकते हैं। If you can keep yourself motivated throughout this period and you can give your 100%, sooner or later you are bound to get selected. Next IAS is a next generation institute. If you want any support from us, we will be more than happy to support and we are very eager to help you. There are several students who have been associated with NextIAS and Made Easy in different, different stages and for the different, different of the guidance. What we think that student community really requires a true guidance, and that is how all the NextIAS team is working. Ashish, many, many congratulations to you and lot of the blessings and wishes for your the coming career ahead.
Thank you sir.
And this, uh, bouquet of flowers, it is for the, your future good career. You are the people and the all civil servants who are leading the nation. They are making the India, and we that is how our country is progressing.
Thank you sir.
So once again, congratulations and best wishes.
Thank you sir.
And, uh, this is for you and a small memento from the NextIAS.
Thank you sir. Thank you ma'am.